2024 में हमारी सरकार आएगी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, नरेंद्र मोदी जी की सरकार आएगी, 400 को पार करेंगे। और हिंदू राष्ट्रीय अपना ही हम पूरा समर्थन, हम तुम्हारे साथ में पूरा सपोर्ट है। भारत के मुसलमान का बच्चे बच्चे का सपोर्ट आपके साथ है।
बागेश्वर धाम सरकार हिंदू राष्ट्र की भी मांग करते हैं, आप साथ हैं?
तो वो तो अच्छी बात है, हिंदू राष्ट्रीय होना चाहिए, क्या आपत्ति है। हमारी एक सौ छप्पन कंट्री है मुस्लिम, क्या एक हिंदू राष्ट्रीय बन जाए, क्या आपत्ति है। देश का मुसलमान तो खुश है और देश की मुसलमान का समर्थन आपके साथ है, आप हिंदू राष्ट्रीय बनाइए, हमें उससे क्या आपत्ति है।
हम्म।
लेकिन साधु संत को मैं लेकर कहीं भी वोट का नरेंद्र मोदी जी का कहीं प्रचार नहीं कर रहे। ये विपक्ष एक इस, हर तरीके का आरोप लगा रहा है और घेरने का नरेंद्र मोदी जी को काम किया जा रहा है। ये सिर्फ नरेंद्र मोदी जी को घेरने वाली बात है, क्योंकि विपक्ष हर तरीके से बौखलाया हुआ, विपक्ष को कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, हम दोबारा में सत्ता में कैसे आए।
हम्म।
क्योंकि 2014 के बाद जब से माननीय प्रधानमंत्री सीट पर बैठे थे, उसके बाद विपक्ष बौखलाहट में आ गया था।
नमस्कार, मैं अंजनी कुमार। 2024 के लोकसभा चुनाव को जीतने के लिए जितने भी दल हैं वो अपने अपने हथकंडे अपना रहे हैं। उसी में भाजपा पे ये आरोप लगाया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी और पूरी भाजपा चुनाव जीतने के लिए साधु संतों का इस्तेमाल कर रही है, जिसमें सबसे एक नंबर पे जो लिस्ट है वो बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का आता है। अब आइए हम जानने की कोशिश करते हैं, क्या बागेश्वर धाम सरकार जो है वो सही में बीजेपी के लिए और नरेंद्र मोदी के लिए वोट मांगते हैं अपने स्टेज से, या फिर इस तरीके का जो है एक मनगढ़ंत कहानी बनाया जा रहा है। सीधे जुड़ते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मोहम्मद गुलशेर है।
क्या बागेश्वर बाबा को जानते हैं?
बिल्कुल जानता हूँ मैं, अच्छे तरीके से जानता हूँ, मैं टीवी पे भी देखता हूँ ना, वैसे भी फ़ोन पे देखता रहता हूँ।
हम्म। हाँ।
तो इस तरीके का जो आप बता रहे हैं, वो वोट मांग रहे हैं, इसलिए आरोप लगाने वाली बात है।
हम्म।
ये सिर्फ नरेंद्र मोदी जी को घेरने वाली बात है, क्योंकि विपक्ष हर तरीके से बौखलाया हुआ, विपक्ष को कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, हम दोबारा में सत्ता में कैसे आए।
हम्म।
क्योंकि 2014 के बाद जब से माननीय प्रधानमंत्री सीट पर बैठे थे, उसके बाद विपक्ष बौखलाहट में आ गया था।
हम्म।
लेकिन साधु संत को मैं लेकर कहीं भी वोट का नरेंद्र मोदी जी का कहीं प्रचार नहीं कर रहे। ये विपक्ष एक इस, हर तरीके का आरोप लगा रहा है और घेरने का नरेंद्र मोदी जी को काम किया जा रहा है। नरेंद्र मोदी जी देश के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म।
योगी जी, नरेंद्र मोदी जी देश को बहुत अच्छी दिशा में आज जो लेने का काम किया है वो नरेंद्र मोदी जी ने किया है। वो सब समाज के लिए काम कर रहे हैं, मुस्लिम समाज के लिए भी काम कर रहे हैं, वो दलित समाज के लिए भी काम कर रहे हैं, वो गुज्जर समाज के लिए भी, जाट समाज के लिए भी, बनिया समाज के लिए भी।
हम्म।
अगर आज सब समाज को जोड़ने का काम कर रहे हैं वो नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं। तो मैं पूछना चाहता हूँ, विपक्ष इतना डिप्रेशन में क्यों आ चुका है, इतनी बौखलाहट क्यों नजर आ रही है?
वो कह रहे हैं कि बागेश्वर धाम सरकार जो है वो समाज में भेदभाव फैलाते हैं।
नहीं नहीं, इस तरीके का कोई भेदभाव नहीं, कहीं हिंसा के नफरत की बात नहीं कर रहे, वे तो सिर्फ देश को जोड़ने की बात कर रहे हैं और देश को, देश के अंदर से हिंसा के नफरत खत्म करने का काम कर रहे हैं। बाबा जी प्रेम देश के अंदर बढ़ाने का काम कर रहे हैं, जैसे नरेंद्र मोदी जी ने देश के अंदर से हिंसा को, नफरत को खत्म किया। लेकिन मैंने उनका इंटरव्यू कहीं ऐसा नहीं सुना, उन्होंने कहीं मुस्लिम समाज को कहीं गलत कहा हो, क्या मुस्लिम समाज को टारगेट किया हो, क्या मुस्लिम समाज के ऊपर कोई टिप्पणीबाजी की हो, किसी साधु संत ने की हो, ऐसा मैंने कहीं इंटरव्यू में नहीं देखा, आज तक मैंने कोई टीवी पे नहीं देखा। किसी साधु संत ने, दुर्वेश फकीर ने कि मुस्लिम समाज के ऊपर कोई टिप्पणीबाजी की हो, क्या धर्म के ऊपर लेकर टिप्पणीबाजी की हो, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
विपक्ष अपनी चाल चल रहा है क्योंकि विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है।
हम्म।
अब विपक्ष वही अपना समय याद कर रहा है जो पिछहत्तर साल से राज करता आ रहा था। इनकी तानाशाही चल रही थी, इनकी गुंडागर्दी चल रही थी, देश संविधान से नहीं चल रहा था। संविधान से अगर देश चल रहा है वो 2014 से चल रहा है, आज देश संविधान से चल रहा है, तो विपक्ष को आपत्ति क्या है?
हम्म।
अगर देश के अंदर विकास हो रहा है तो विकास।
अच्छा, आपने देखा कि बिहार में भी बागेश्वर धाम सरकार को किस तरीके से जो है सो वहाँ पे रोका जा रहा था, लेकिन फिर भी उसके बहुत जद्दोजहद के बाद जो है सो वहाँ पे प्रवचन का आयोजन हुआ। इस तरीके से विपक्ष का मांग है कि पूरे देश में बागेश्वर धाम जैसे संत को बैन कर देना चाहिए, क्योंकि ये समाज में द्वेष फैलाते हैं और पाखंड फैलाते हैं। क्या कहना है आपका?
देखिए, विपक्ष उनके ऊपर टिप्पणीबाजी कर रहा है, इस तरीके का विपक्ष उनके ऊपर आरोप लगा रहा है। वे एक बाबा है, एक साधु, एक संत है, उन्होंने तपस्या की है, तप किया है, परमात्मा की शक्ति उनके साथ है।
हम्म।
ऐसा उन्होंने क्या कौन सा समाज को दुख ठेस पहुंचाने का काम कर रहे हैं?
हम्म।
वे देश को जोड़ने का काम कर रहे हैं, देश के अंदर प्रेम भाईचारे की बात कर रहे हैं, कौन सी नफरत की बात कर रहे हैं? विपक्ष के पास तो कोई मुद्दा नहीं है। अरे इतनी बौखलाहट, जो इतनी धर्म पे भी तुम टिप्पणीबाजी कर रहे हो, एक बाबा जी के ऊपर टिप्पणीबाजी की जा रही है और घेरने का काम किया जा रहा है, कभी नरेंद्र मोदी जी को, कभी किसी बाबा को घेरने का तुम काम कर रहे हो। अरे भाई, तुम किसी बाबा साधु संत को क्यों बीच में लेकर आ रहे हो? तुम राजनीति धर्म के ऊपर क्यों कर रहे हो? तुम देश के अंदर हिंसा के नफरत की बात क्यों कर रहे हो? देश को लड़ाने का काम क्यों कर रहे हो? तुम देश के अंदर नरेंद्र मोदी जी की किताब को पढ़ो ना, नरेंद्र मोदी जी के दिल को पढ़ो, नरेंद्र मोदी चाह क्या रहे? नरेंद्र मोदी चाह रहे हिंदू मुस्लिम सिख भाई एक होकर चले और देश को आगे बढ़ाए, देश का विकास हो।
ठीक है, ये तो नरेंद्र मोदी चाह रहे हैं, लेकिन लोग कह रहे हैं कि बाबा यही काम कर रहे हैं, हिंदू मुसलमान में बंटवारा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि और धर्मांतरण करने की भी बात करते हैं मुसलमानों की, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है।
ये सिर्फ आरोप गलत लगाया जा रहा है। इस तरीके का मैंने कहीं उनका इंटरव्यू नहीं सुना, ना मैंने किसी टीवी पे देखा कोई उन्होंने मुस्लिम समाज के ऊपर विशेष तौर से उन पर टिप्पणीबाजी की हो, क्या मुस्लिम समाज पर कहीं प्रेशर बनाया हो, इस तरीके का कोई ऐसा इशू नहीं है। ये तो सिर्फ एक विपक्ष अपनी चाल चल रहा है, बौखलाहट में, डिप्रेशन में है, वो कुछ भी आरोप लगा सकता है, लेकिन बाबा जी का कहीं इस तरीके का ये आरोप लगाने की बात मैं तो कहीं ऐसा नहीं, मैं हिंसा के नफरत की बात कर रहे, तो यही चाह रहे देश के अंदर प्रेम बढ़े, भाईचारा आए, मोहब्बत आए, देश आगे बढ़े, देश तरक्की करे।
हम्म।
बाबा जी की भी यही सोच है।
हम्म। अच्छा, आपको पर्सनली कैसे देखते हैं आप बागेश्वर धाम सरकार को?
मैं बहुत अच्छा देखता हूँ, उन्होंने अपना तप किया है, तपस्या की है, भगवान की शक्ति उनके साथ है। जैसे हमारे महबूब इलाही हजरत निज़ामुद्दीन औलिया है, वे बाबा जी है, उन्होंने तपस्या की है खुदा की। ऐसे क्या नाम हमारे गरीब नवाज है, उन्होंने खुदा की तपस्या की है। मखदूम साबिर पाके हमारे कितने औलिया पीर पैगंबर आए जिन्होंने तपस्या की है, भगवान की इबादत की है, खुदा की इबादत की है, उनके पास शक्ति है। तो कौन सा ये कौन सी हिंसा की नफरत की बात की इन्होंने?
हम्म।
ये तो सिर्फ देश को जोड़ने की बात कर रहे हैं, देश को आगे ले जाने की बात कर रहे हैं, देश के अंदर प्रेम भाईचारे की बात कर रहे हैं। बाबा जी ने कहीं इस तरीके का कोई आरोप नहीं लगाया किसी मुस्लिम समाज को किसी तरीके की ठेस पहुंचे।
एक मुसलमान होने के नाते बागेश्वर धाम सरकार जिस तरीके के प्रवचन करते हैं या जैसे भी वो सामाजिक बातें करते हैं, वो आप मतलब कि उसको स्वीकार करते हैं बागेश्वर धाम सरकार की बातों को?
मैं बिल्कुल करता हूँ, क्योंकि उनकी जो बात मैं सुनता हूँ, उनके जो विचार मैं सुनता हूँ, उनके विचार बहुत अच्छे हैं।
हम्म।
उन्हें कोई में हिंसा की, नफरत की, कहीं भेदभाव की बात नहीं करते, कहीं देश तोड़ने की बात नहीं करते, कहीं देश के अंदर नफरत की बात नहीं करते। बाबा जी यही चाहते देश के अंदर प्रेम रहे। वो कोई सा भी साधु संत हो, बाबा जी हो, यही चाहता है प्रेम रहे, भाईचारा रहे, हम मिलजुल कर रहे और देश को आगे बढ़ाए, देश का विकास करे, जो आने वाला भविष्य है उसके लिए हम चिंतन करें।
हम्म। हम्म। बागेश्वर धाम सरकार हिंदू राष्ट्र की भी मांग करते हैं, आप साथ हैं?
तो वो तो अच्छी बात है, हिंदू राष्ट्रीय होना चाहिए, क्या आपत्ति है। हमारी एक सौ छप्पन कंट्री है मुस्लिम, क्या एक हिंदू राष्ट्रीय बन जाए, क्या आपत्ति है। देश का मुसलमान तो खुश है और देश की मुसलमान का समर्थन आपके साथ है, आप हिंदू राष्ट्रीय बनाइए, हमें उससे क्या आपत्ति है।
हम्म।
हम भारत के मुसलमान हैं, भारत में रहेंगे, हमारे बड़ों ने इस देश के लिए खून बहाया, कुर्बानी दी है, क्योंकि सबका खून एक जगह मिलकर इस देश को जब आज़ाद कराया है, तो इससे हमें कोई आपत्ति नहीं है। जो भारत का मुसलमान सच्चा मुसलमान है, यहाँ का भारत का मुसलमान हिंसा नफरत नहीं चाहता, भारत का मुसलमान प्रेम चाहता है और मोहब्बत चाहता है, प्रेम चाहता है और नरेंद्र मोदी जी को सपोर्ट करना चाहता है।
तो भारत का मुसलमान बागेश्वर धाम सरकार के साथ भी है, हिंदू राष्ट्र बनाने के साथ है?
बिल्कुल है, क्यों नहीं है, क्यों नहीं है, बिल्कुल साथ है, हमें क्या आपत्ति इस चीज़ से।
हम्म।
आप हिंदू राष्ट्र बनाए, हमारी एक सौ छप्पन कंट्री कुछ है, पत्रकार साहब मैं आपको बता रहा हूँ, सत्तावन हाँ कुछ इतनी कंट्री है मुस्लिम, क्या आज तक हिंदुओं ने विरोध किया है इस चीज़ का?
हम्म। छप्पन छः संतावन इस्लामिक कंट्री है।
भाई मुस्लिम इतनी कंट्री है, क्या हमारा एक हिंदू राष्ट्र कभी विरोध नहीं किया? क्या यहाँ के भारत के मुसलमानों को कभी सताया हो, किसी प्रकार की कि, किसी तरीके का कोई दुख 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 ठेस पहुँचाया हो?
हम्म।
ऐसा कुछ नहीं। बाबा जी की जो सोच है, जो विचार है, वो बहुत अच्छे। मैं टीवी पर सुनता हूँ, उन्हें देखता भी हूँ, लेकिन ऐसी कहीं उन्होंने शब्द नहीं बोला आज तक। मैं उन्हें काफ़ी समय से मैं सुनता आ रहा हूँ, जो किसी समाज को दुख और ठेस पहुँचे, किसी के समाज को, आज मुस्लिम समाज को कोई इस प्रकार का कोई उन्होंने टिप्पणी बाजी नहीं की।
कोई तो जो मांग हो रहा है हिंदू राष्ट्र का, क्या लग रहा है कब तक जो है सो सरकार ऑफिशियली घोषणा कर देगी? मोदी सरकार के बस में है?
देखिए देखिए चुनाव का टाइम करीब है, अब तो चुनाव का टाइम है, लेकिन 2024 में हमारी सरकार आएगी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी, नरेंद्र मोदी जी की सरकार आएगी, 400 को पार करेंगे और हिंदू राष्ट्रीय अपना ही हम पूरा समर्थन हम तुम्हारे साथ में
हम्म। हम्म। फुल सपोर्ट।
पूरा सपोर्ट है। भारत के मुसलमान का बच्चे बच्चे का सपोर्ट आपके साथ है, आप मनाइए, हमारा पूरा सपोर्ट आपके साथ है।
हम्म। चलिए ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी आप सुन रहे थे ग्राउंड जीरो से जनता जनार्दन को, इनका कहना है कि नरेंद्र मोदी ही आएंगे और आ, आने के बाद जो है हिंदू राष्ट्र की घोषणा होगी और भारत के मुसलमान जो है वो नरेंद्र मोदी के साथ है। ये उस नैरेटिव को बिल्कुल ही झकझोर के रख देता है जो कहा जाता है कि बीजेपी सरकार जो है वो भारत के मुसलमानों को नफरत के नज़र से देखती है और हिंदू मुसलमान में जो है सो बंटवारा करती है। खैर जो भी होगा हम आगे और भी लोगों से बात करेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, धन्यवाद, नमस्कार।